उच्चतम न्यायालय ने मंगलवार यानी 23 जून से शुरू होने वाली rath yatra को सशर्त निकालने की अनुमति दे दी है। पुरी की ऐतिहासिक Jagannath rath yatra पर रोक संबंधी आदेश में संशोधन पर सुनवाई करते हुए सर्वोच्च न्यायालय ने ये फैसला सुनाया है। आदेश के अनुसार Jagannath rath yatra मंदिर समिति राज्य और केंद्र सरकार के समन्वय से आयोजित की जाएगी, जिसमें इस बात का खास ध्यान रखा जाएगा कि लोगों के स्वास्थ्य का कोरोना महामारी की वजह से किसी भी तरह से अनदेखी ना हो।
Supreme Court ने मंगलवार 23 जून से शुरू होने वाली Odisha के पुरी की ऐतिहासिक यात्रा पर रोक संबंधी आदेश में संशोधन के अनुरोध पर आज सुनवाई की। मुख्य न्यायाधीश शरद अरविंद बोबड़े, न्यायमूर्ति ए एस बोपन्ना और न्यायमूर्ति दिनेश माहेश्वरी की खंडपीठ ने इस पर विषय विचार करते हुए इसे सशर्त आयोजित करने की अनुमति दे दी है। मुख्य न्यायाधीश ने नागपुर से वीडियो कॉन्फ्रेंसिंग के जरिए साथी न्यायाधीशों के साथ सुनवाई की। सुनवाई के दौरान supreme Court ने कहा कि मंगलवार से शुरू होने वाली Jagannath rath yatra मंदिर समिति राज्य और केंद्र सरकार के आपसी सामंजस्य से आयोजित की जाएगी। उच्चतम न्यायालय ने मामले की सुनवाई के बाद पुरी की rath yatra को अनुमति देते हुए कहा कि यात्रा के दौरान होने वाले अनुष्ठानों का सूक्ष्म प्रबंधन नहीं किया जा सकता, इसलिए इस मुद्दे को राज्य, केंद्र और मंदिर प्रबंधन अपने विचार और विवेक से सुनिश्चित करेंगे। मुख्य न्यायाधीश एस ए बोबड़े की अध्यक्षता वाली पीठ को सूचित करते हुए Odisha सरकार ने कहा था कि rath yatra के दौरान राज्य सरकार मंदिर प्रबंधन और केंद्र सरकार के साथ चीजों को सुचारू बनाने के लिए काम करेगी। सर्वोच्च न्यायालय ने कहा कि Odisha में केवल पुरी में ही यात्रा निकाली जाएगी। इससे पहले कोर्ट ने rath yatra पर 18 जून को रोक लगा दी थी, जिसके बाद केंद्र सरकार और राज्य सरकार ने रोक लगाए जाने के फैसले में संशोधन करने की अपील की थी। Bureau report, Rajya Sabha TV.